और बात करेंगे giriraj singh की सीट begusarai. इस बार क्या giriraj singh ये सीट फिर से निकाल रहे हैं? तो एग्जिट पोल ये कहता है कि giriraj singh अपनी सीट से इस वक्त आगे चल रहे हैं। रविशंकर प्रसाद जो पटना साहिब से चुनाव लड़ रहे हैं, बीजेपी के उम्मीदवार हैं, वो भी अपनी सीट पर आगे दिखाई दे रहे हैं। शिवहर की बात कर लें, जहां से आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद जेडीयू की उम्मीदवार हैं। यहां पर भी माहौल इनके लिए बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यहां पर भी लवली आनंद जीती हुई दिखाई दे रही हैं। वैशाली विजय उर्फ मुन्ना शुक्ला, जो कि बीजेपी से खफा होकर, जेडीयू से खफा होकर आरजेडी के साथ चले गए, ऐसा कहा जाता है भाई भूमिहार वोटर जो है, राजपूत वोटर है, ब्राह्मण वोटर है, वो आरजेडी के साथ नहीं है। लेकिन मुन्ना शुक्ला कह रहे थे कि हम वहां थे तो वोट वहां था, अब हम यहां हैं तो वोट यहां पर होगा। और मुन्ना शुक्ला आगे चल रहे हैं। आ, मुन्ना शुक्ला, देखिए इस इलाके में मैं बहुत अच्छे से मतदाताओं की राय समझ के आई थी, ये मुझे क्लोज फाइट वाली सीट लग रही थी, लेकिन आप मुन्ना शुक्ला को जीतता हुआ दिखा रहे हैं।
नहीं, क्लोज फाइट वाली सीट जरूर है, क्योंकि जो आप nda, जो बीजेपी और अलायंस है, उनका वोटों का जो आप मार्जिन देखेंगे लगभग पचपन परसेंट के आसपास उनको वोट मिले थे पिछली लोकसभा चुनाव में, जो पूरा इन ब्लॉक है nda का, तो उससे कम्पीट करना बहुत मुश्किल जरूर है। लेकिन चूंकि स्थानीय कारण है, वीणा देवी का भी ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि पिछले वो पारस गुट के साथ चले गए थे, उसके बाद वहाँ पे जेडीयू का एक अच्छा खासा जनाधार है, तो जेडीयू के तरफ से उतना बहुत ज़्यादा हेल्प मिल नहीं रहा है दूसरे जो भूमिहार वाले के। ऐसा नहीं कि भूमिहार का इन ब्लॉक वोट इनको मिलेगा, लेकिन कुछ हद तक जरूर टूटेगा, तो जो टूटेगा वो जो nda है उसी को नुकसान होगा, जिसके वजह से ये क्लोज हो रहा है और इसमें आगे होते हुए दिख रहे हैं।
और इसके अलावा शिवहर सीट की बात कर ली जाए,
देखिए शिवहर में बहुत ज़्यादा मुश्किलें हैं नहीं। वैसे बीजेपी पहले पिछली बार, पिछले दो बार से वहाँ से चुनाव जीती थी, तो बहुत सेफ सीट है बीजेपी के लिए। इस बार लवली आनंद को दिया गया, बीजेपी से जेडीयू ने रिप्लेस सीट किया था। बहुत ज़्यादा मुश्किल है नहीं, पहले भी ये लोग यहाँ से चुनाव लड़ते रहे, तो इनके लिए बहुत प्रॉब्लम है ना। पूरे Bihar में जितना पहले बातचीत हो रही थी कि बहुत नुकसान हो रहा है, ऐसा कुछ नुकसान दिख नहीं रहा है ग्राउंड पर। उसका सबसे बड़ी वजह है nitish kumar भले ही बहुत ज़्यादा पिछले कुछ दिनों पॉलिटिकल कारणों की वजह से चर्चा में रहे हों, लेकिन आ, वोट उनका अभी भी एक तबका है जिस, आ, जिसको उनको लोग पसंद करते हैं और वो वोट बीजेपी को भी ट्रांसफर हो रहा है।
ठीक है, और यही फैक्टर आगे वाली सीटों पर भी देख लेते हैं। सीट वाइज लगातार बात कर रहे हैं, हाजीपुर सीट की बात कर लेते हैं। ये भी हाई प्रोफाइल सीट है और इस सीट को लेकर भी काफी घमासान मचा था। ये सीट चाचा के पास जाएगी या भतीजे के पास जाएगी, कौन पिता की विरासत को संभालेगा, ऐसी लड़ाई में ये सीट उलझी हुई थी। लेकिन आखिरकार चिराग पासवान इस जंग को जीते थे और चिराग पासवान ही यहां से चुनाव लड़े। और एग्जिट पोल ये बता रहा है कि चिराग पासवान यहां से जीत का सेहरा पहनते हुए भी नजर आ रहे हैं। ऐसी एक सीट सिवान की, जो कि मोहम्मद शहाबुद्दीन वाली सीट है, और यहां आप देखिए हिना शहाब जो कि निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं और मोहम्मद शहाबुद्दीन की पत्नी है, वो फिलहाल पीछे नजर आ रही है। सारण की सीट जो कि रोहिणी आचार्य की सीट है, lalu yadav की छोटी बेटी हैं, अपने पिता को लेकर काफी चर्चाओं में रहती हैं, उनके पिता पर जितने भी अटैक किए जाते हैं बड़े तीखे अंदाज में उसका पलटवार रोहिणी आचार्य करती हैं, वो भी इस सीट पर पीछे नजर आ रहे हैं, आ रही हैं। और राजीव प्रताप रूडी जो जीत की हैट्रिक लगाने के लिए इस सीट पर उतरे हैं, वो रोहिणी आचार्य को शिकस्त देते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसी अगली सीट उजियारपुर की बात कर लेते हैं, नित्यानंद राय वाली ये सीट है, यहां भी बीजेपी जीत का परचम लहराती हुई नजर आ रही है, यानी इस सीट पर भी नित्यानंद राय को कोई भी परेशानी होती हुई नजर नहीं आ रही है। मैं सबसे पहले आपसे सिवान के बारे में जानना चाह रही हूं, अगर हिना खान पीछे हैं, वो तो चलिए निर्दलीय थी, यहां से आरजेडी और जेडीयू के बीच में जो टक्कर है, कौन फतेह कर रहा है, किसके खाते में जा रही है, nda के खाते में या आरजेडी के खाते में?
हाँ, वो जेडीयू जेडीयू का कैंडिडेट है वहाँ पे, तो जेडीयू वहाँ से जीता, आरजेडी वहाँ से नहीं जीत पा रही। जो हीना साहब को जो वोट मिला वो आरजेडी के कोटे से ही वोट मिला, जिसकी वजह से मुस्लिम वहाँ पे अच्छा खासा डिवाइड हुआ और जो आरजेडी का वोट बैंक वहाँ पे हो सकता था, यादव हो सकता, यादवों में भी बीजेपी का वहाँ पे अपना वोट बैंक है, बीजेपी के सांसद वहाँ होते थे, ओम प्रकाश करके सांसद होते, उनका एक अच्छा खासा वोट बैंक था, वो पहले बीजेपी के साथ होते, बीजेपी ने अपना अच्छा इन ब्लॉक वहाँ पर बनाया हुआ था। हालांकि स्थानीय कारणों की वजह से बीजेपी ने वो सीट जेडीयू को दे दिया था, 2019 में दे दिया था। तो इस पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है नहीं जेडीयू के लिए, कुछ बहुत प्रॉब्लम जरूर हो सकती थी यदि पोलराइजेशन होता एक के पक्ष में, लेकिन ऐसा दिख नहीं रहा है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं।
और रोहिणी आचार्य के सामने क्या मुश्किल आई? वो तो बड़ा एग्रेसिवली कैंपेन कर रही थी, पूरा परिवार जुटा हुआ था अपनी बेटी को चुनाव जिताने के लिए।
देखिए, उस किसी ज़माने में होता था, ये नई सीट बनी थी जब 2009 में हुआ था डिलिमिटेशन के बाद, तो उसके बाद से लगातार इस सीट पे बीजेपी अच्छा परफॉर्म करती आई है। उसके बाद इस सीट में देखेंगे तो जो बीजेपी को पसंद करने वाली जो जातीय आंकड़ा है वो बहुत अच्छा खासा है, जो बीजेपी जी बिल्कुल बिल्कुल।
राजपूत वोटर्स बहुत ज्यादा हैं इस सीट।